हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh लेकर आया हूं आज आपके लिए Class 11th का Hornbill का चैप्टर नंबर 6, जिसका नाम है the BROWNING VERSION, written by Terence Rattigan. Story को मैं आपको शुरू से, शुरू होने से पहले बता दूं कि मैं आपको इसमें क्या-क्या बताने वाला हूं। पहली चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं अबाउट द राइटर, दूसरा इंट्रोडक्शन इस लेसन का, उसके अलावा बैकग्राउंड ऑफ द लेसन कि ये लेसन का बैकग्राउंड क्या है, क्या है, और TITLE THE BROWNING VERSION क्यों नाम पड़ा, क्योंकि आप अगर पढ़े होंगे लेसन को कुछ पता होगा आपको, तो आपको पता होगा ये चीज़ कि इसमें ब्राउनिंग नाम कहीं कुछ भी नहीं है, फिर इस लेसन का नाम क्यों पड़ा BROWNING VERSION। तो आपको ये बताऊंगा BROWNING VERSION क्यों नाम पड़ा। शायद आप ये बुक में ना पाओ, शायद आपको टीचर ना बताएं, वो इसलिए हो सकता है कि वो आपको नहीं चाहते हैं ज़्यादा टाइम दें, और ये भी हो सकता है कि आपका इंटरेस्ट ना हो बाकी चीज़ों को जानने में, सिर्फ एग्जाम में पास होने के लिए आप पढ़ते हो अगर, तो आप शायद वो चीज़ ना जानो जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी। इमेज के माध्यम से आपको पूरी कहानी समझाऊंगा ताकि आपको कहानी बिल्कुल समझ में आ जाए। उसके अलावा जो बुक में क्वेश्चन है उसका सोल्यूशन उसका मिलेगा आपको, जो बुक में एक्सप्रेशन जो वर्ड्स हैं जो इंपॉर्टेंट है वो आपको दी जाएगी। इसमें कुछ ऐसे वर्ड है जो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका कुछ अलग मीनिंग भी निकलेगा, जो आपको मैं वो भी वर्ड मीनिंग के तौर पर दे दूंगा। उसके अलावा भी कुछ कैरेक्टर्स स्केच दूंगा मैं आपको, जो मेजर कैरेक्टर्स हैं चारों के चारों जो कैरेक्टर्स इसमें आपको नजर आ रहे हैं। उसके अलावा भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लॉन्ग आंसर होंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे, जो एक्स्ट्रा होंगे, वो आपको दी जाएगी। तो चलते हैं स्टोरी को शुरू करते हैं, अबाउट द राइटर के बारे में बात करते हैं। बहुत ज़्यादा इनके बारे में बताने वाला नहीं मैं, आप बस स्क्रीनशॉट लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ये ब्रिटिश राइटर है और ये जो द BROWNING VERSION है ये उन्होंने, इन्होंने 1948 में लिखी हुई है, ठीक है। ये थोड़ा सा फिर से बता दूं आपको, ये, अ, महोदय इनके बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन दे दूं, फिर पीछे चलता हूं मैं जो आपने अभी देखा। ये जो द BROWNING VERSION है ना, जो एक वन एक्ट है, ये ध्यान दीजिएगा, ये एक वन एक्ट है। वन एक्ट मतलब होता है एकांकी, एक प्ले, यानी ऐसा प्ले जिसमें एक बार पर्दा उठता है ना तो पर्दा तभी गिरेगा जब पूरी स्टोरी खत्म हो जाएगी। ये वैसा ही है जैसे आपने पढ़ा था मदर्स डे, जिसमें मिसेस पियर्सन, मिसेस फिजराल्ड जो है अपना इंटरचेंज कर लेती है पर्सनैलिटी, वैसा ही सेम वन एक्ट प्ले है ये। एक इसका ये कपल था, दो ये लेसन, दो एक्ट थे, दो प्ले थे, दो नाटक थे। एक का नाम आपने देखा BROWNING VERSION, और जो दूसरा नाम था वो था ये, ये हार्लेक्विंडर, ये हार्लेक्विनेट जो है वो सेकंड है, लेकिन इसका जो अम्ब्रेला नाम है वो है प्लेबिल। तो आपसे क्वेश्चन है कि व्हाट इज अम्ब्रेला नेम। किसी का निक नेम होता है, किसी का सीडोनिम नेम होता है, ये अम्ब्रेला नेम क्या होता है? आप, अ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइएगा। अगर आपको ना पता चले टीचर से भी पूछने के बाद या कहीं से भी, तो मुझसे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जान सकते हो इसको। चलते हैं ये बताने की द BROWNING VERSION नाम क्यों पड़ा। तो पहले आपको बता दूं ब्राउनिंग के बारे में। ये है महोदय हमारे रॉबर्ट ब्राउनिंग। देखिएगा आपको टिल्ट करने कर कर मोबाइल देखना पड़ेगा क्योंकि इमेज जो है वो कुछ हॉरिजॉन्टल कुछ वर्टिकल हो गया है, इसलिए इसके लिए, अ, खेद है, आप कोशिश करके थोड़ा सा सही कर लीजिएगा इसको। रॉबर्ट ब्राउनिंग महोदय जो है ये इंग्लिश राइटर थे, ये अ, बहुत ही अच्छे मोनोलॉग लिखने वाले ड्रामाटिस्ट थे। आपको शायद एक बात पता हो, आपने सुना होगा ऑल इज वेल, जो आपने थ्री इडियट में सुना होगा, रॉबर्ट ब्राउनिंग ने उस लाइन को लिखा था।
तो महान शख्सियत है हमारे रॉबर्ट ब्राउनिंग। रॉबर्ट ब्राउनिंग के नाम पर ही लेसन का नाम पड़ा है BROWNING VERSION. वर्जन यानी कि ये ब्राउनिंग वाला वर्जन है। लिखा तो है Rattigan महोदय ने, लेकिन वर्जन जो है वो लेसन जो प्ले नाटक है वो BROWNING VERSION है, रॉबर्ट ब्राउनिंग वाला ही है। क्यों ब्राउनिंग वाला है? क्योंकि मैं आपको थोड़ा बता दूं, इस बुक में आप जब देखोगे यानी इस कहानी में जो आप देखोगे तो आपको मिलेगा एक अगामेमनन। देखिए अगेमेमनन नहीं है, ये अगामेमनन है। अगामेमनन एक ग्रीक, ग्रीक भाषा में लिखी गई एक ट्रेजेडी है, एक दुखांत नाटक है जो इस्कलस महोदय ने लिखी है। इस्कलस जो कि ग्रीक में पैदा हुए थे, ये इस्कलस राइटर, देखिए एकलस नहीं है, एकलस नहीं है, ये इस्कलस है। इस्कलस जो एक ग्रीक राइटर, अ, थे, जो माना जाता है कि फादर ऑफ ट्रेजेडी हैं। अगर दुनिया में कहा जाए, दुनिया में फादर ऑफ ट्रेजेडी कौन है, तो ये है महोदय हमारे। इंग्लिश के नहीं, इंग्लिश के फादर ऑफ ट्रेजेडी की बात नहीं हो रही है, ये वर्ल्ड लिटरेचर किसी भी भाषा में लिखी जाने वाली, अ, नाटक के प्ले के ये फादर हैं। दुखांत नाटक के फादर एस्कलस ने लिखा था अगेमेमनन। अगेमेमनन का ही THEME लिया था रॉबर्ट ब्राउनिंग ने। रॉबर्ट ब्राउनिंग ने इसको ग्रीक में जो लिखा गया था इसको ट्रांसलेट किया था, और रॉबर्ट ब्राउनिंग ने जो ट्रांसलेट किया था उसके THEME को लिया राइटर ने। रॉबर्ट ब्राउनिंग के द्वारा लिखे गए, ट्रांसलेट किए गए नाटक को नहीं लिखा उन्होंने, उन्होंने सिर्फ उसका THEME लिया और उस THEME को उठा करके उन्होंने अपने बुक में, अपने इस लेसन में जिसका नाम है BROWNING VERSION, तो रख लिया। तो केवल THEME लिया गया था। अब आपको समझा दूँ THEME क्या था अगामेमनन का, जिस THEME को लिया हमारे महोदय Rattigan ने। THEME ये है, चूंकि ये ट्रेजिक है, ट्रेजेडी है, दुखांत है, अगामेमनन एक राजा होता है और इसकी जो वाइफ होती है वो धोखा दे देती है इसे और इसकी मृत्यु करवा देती है ये अपने, अ, बिल्ला, अपने लवर से। इसका प्रेमी मार डालता है इसके हस्बैंड को, इसके राजा को, अगामेमनन को। और बहुत सारी लड़कियां भी, बहुत सारी पुत्रियां भी इसकी मारी जाती हैं इस चक्कर में। तो धोखा एक THEME है, बिट्रायड एक THEME है इस अगामेमनन का, कैसे धोखा दी जाती है अगामेमनन को इसकी खुद की पत्नी के द्वारा। तो यही THEME यहाँ पे भी है। आप अगर पढ़ोगे अभी तो इसमें एक राइ-, ए-, एक कैरेक्टर है इस लेसन में, मिस्टर क्रॉकर हैरिस, वो अगामेमनन की तरह ही हैं, क्योंकि वो भी जो है धोखा खाए हैं अपनी पत्नी से। बट, बट जो है ये धोखा भी अजीब वाला है, क्योंकि ये नए वर्जन का धोखा है, ये BROWNING VERSION का धोखा है। ये ब्राउनिंग महोदय ने जो लिखा था उसका न्यू वर्जन है, नया वर्जन है। कैसा धोखा है आपको शायद बुक में ना मिले, क्यों? क्योंकि ये छोटा सा पार्ट है। मैं आपको थोड़ा समझा दूंगा जब बुक को आपको पढ़ूंगा, स्टोरी को पढ़ूंगा तब। बुक का मतलब मेरी स्टोरी से है, जब स्टोरी कंफर्म करूंगा तो शायद आपको समझ में आ गया होगा, आ गया होगा कि ये BROWNING VERSION क्यों पड़ा। क्योंकि द अगामेमनन जो एस्कलस महोदय ने लिखा था इसको ट्रांसलेट किया था रॉबर्ट ब्राउनिंग ने, और रॉबर्ट ब्राउनिंग के ट्रांसलेटेड, ट्रांसलेशन का THEME लिया था हमारे Rattigan महोदय ने अपने इस स्टोरी में जिसका नाम है BROWNING VERSION। तो स्टोरी शुरू करते हैं। स्टोरी शुरू करने के, शुरुआत, पायदान ये है हमारे फोर कैरेक्टर्स। इस एकांकी में, इस वन एक्ट प्ले में केवल चार पात्र हैं। मैं आपको बता दूं, यह है मिस्टर फ्रैंक जो एक साइंस के युवा टीचर हैं। सेकंड है मिस्टर क्रॉकर हैरिस, इनका नाम ये क्रॉक, क्रॉक क्यों? क्योंकि इनकी भी जो है वो बैंड बजती है जैसे अगामेमनन की बजती है। ये एक अधेड़ आयु के शिक्षक हैं। टैपलो एक 16 वर्षीय छात्र है, इकलौता छात्र दिखाया गया है इस पूरे के पूरे प्ले में। और मिसेज हैरिस ये 40 के आसपास मिस्टर क्रॉकर हैरिस की पत्नी हैं, जो इन्हें धोखा दी हैं। इस लेसन में आपको नहीं लगेगा धोखा, हाँ अंतिम में जब आप पढ़ोगे ना, अंतिम में जब आप जाओगे तब आपको लगेगा कि क्या माजरा है, तो वो माजरा मैं आपको कंफर्म करूंगा। अभी स्टोरी को शुरू करते हैं। स्टोरी शुरू होती है इन महोदय के आपसी मिलन का। बताया जाता है कि ये दृश्य जो है वो एक स्कूल का है, जैसा कि यहाँ पर है ये स्कूल, स्कूल का दृश्य है। ये अगले दिन से अब स्कूल में एक लंबा अवकाश होने वाला है, यानी कि वेकेशन की छुट्टी होने वाली है। एक 16 वर्षीय लड़का टैपलो, एक्चुअली इसकी मूवी भी बन चुकी है, तो ये मूवी का ही इमेज मैंने लिया है। 16 वर्षीय लड़का जिसका नाम टैपलो है, वो अपने शिक्षक के आदेश पर अतिरिक्त एक्स्ट्रा काम करने आया है। सोचो, क्रॉकर हैरिस इतने परेशान हो चुके हैं अपनी वाइफ से कि वो एक्स्ट्रा काम अंतिम दिन तक आना चाहते हैं स्कूल में। स्कूल में उन्होंने अंतिम दिन भी टैपलो को एक्स्ट्रा वर्क दिया है, क्योंकि शायद टैपलो एक दिन मिस कर गया था, उसने एक्स्ट्रा वर्क नहीं किया था। तो महोदय ने कहा कि जब तक तुम एक्स्ट्रा काम नहीं करोगे, क्रॉकर हैरिस ने कहा था, ये नहीं, ये तो फ्रैंक हंटर है, तो क्रॉकर हैरिस ने कहा था जब तक तुम एक्स्ट्रा काम नहीं कर लोगे तब तक तुम्हारी मार्कशीट नहीं दी जाएगी। तो टैपलो इसलिए आया था स्कूल में, आखिरी दिन भी स्कूल में आया था। स्कूल में इसकी मुलाकात फ्रैंक हंटर महोदय जो कि एक साइंस के टीचर हैं उनसे होती है। ये देखते हैं कि ये बंदा किसी का इंतजार कर रहा हुआ होता है, इसलिए वो जाते हैं उसे और वो पूछते हैं कि तुम स्कूल क्यों आए हो, वो भी आखिरी दिन। टीचर टैपलो से लंबी वार्तालाप करते हुए कई प्रश्न पूछते हैं यहाँ पे, जिससे उसका नाम पता चलता है, उसका क्लास भी पता चलता है, उसका इंटरेस्ट भी पता चलता है कि वो किस क्लास में है, क्या इंटरेस्ट है इसका। पता चलता है इस वार्तालाप में दोनों के कि अभी वो पांचवी ग्रेड में है। हमारे यहाँ फिफ्थ क्लास होता है, लेकिन वहाँ पर फिफ्थ ग्रेड चलता है। तो फिफ्थ ग्रेड में वो बच्चा है, उसको अगली कक्षा में, अगले ग्रेड में प्रमोट होना है। सब कुछ प्रमोशन का सब कुछ क्रॉकर हैरिस के हाथ पर है। और क्रॉकर हैरिस को ये कहता है कि ये बहुत सनकी व्यक्ति हैं, इनके सामने ही बोलता है। क्रॉकर हैरिस जो हमारे क्लास टीचर हैं वो एक सनकी टाइप के व्यक्ति हैं और उनके सनक पर डिपेंड है, वो चाहे तो पास कर सकते हैं, वो चाहे तो फेल कर सकते हैं।
इसलिए मैं क्रॉकर हैरिस महोदय का ही वेट कर रहा हूँ, ये बोलता है। फ्रैंक कहते हैं कि नियम के अनुसार तो कक्षा के परिणामों की घोषणा स्कूल सत्र के अंतिम दिन प्रिंसिपल करते हैं, तो तुम उनका इंतजार क्यों कर रहे हो क्लास टीचर का? प्रिंसिपल तो किए होंगे ना। पर टैपलो को शिकायत है कि इस नियम की कठोरता से पालन केवल मिस्टर क्रॉकर हैरिस ही करते हैं, बाकी टीचर्स तो अपना दे दिए, प्रिंसिपल ने अनाउंस कर दिया, टीचर्स उठा करके सबको दे दिए अपने अपने बच्चों को, लेकिन प्रिंसिपल के अनाउंस करने के बावजूद भी क्रॉकर हैरिस खुद अपने हाथों से बच्चों को देंगे और उन बच्चों को नहीं देंगे जो बच्चा कोई एक्स्ट्रा काम नहीं किया है। क्योंकि मैंने नहीं किया था इसलिए मेरा रोक दिया गया है और उन्होंने कहा था कि तुम अंतिम दिन आना, काम करना, फिर तुम्हें बताया जाएगा कि तुम प्रमोट हो या उसी क्लास में फिर से रहोगे, डिटेन किए जाओगे। तो मिस्टर क्रॉकर हैरिस जो है वो बड़े ही रिजिड मालूम पड़ते हैं इस स्टोरी में। इस कारण टैपलो को स्कूल के अंतिम दिन तक अपने पास फेल का परिणाम नहीं पता चला है, इसलिए आज भी उसे आना पड़ा। वह अपने शिक्षक से बहुत डरता है, इसलिए तो वह स्कूल के अंतिम दिन काम पूरा करने आया है। फ्रैंक को आश्चर्य है, फ्रैंक महोदय को आश्चर्य है इस बात का कि आखिरी दिन भी काम। टैपलो कहता है मौसम सुहावना है, मैं गोल्फ खेलने के लिए जा सकता था, लेकिन मुझे टीचर ने बुला लिया, इसलिए मुझे यहाँ आना पड़ा और मेरी इतनी जरूरत नहीं कि मैं अपने टीचर का आदेश पूरा ना करूँ, आदेश मानूँ ना। पिछले ही दिन उसने शिक्षक से अपनी प्रमोशन के बारे में, कक्षोन्नति के बारे में पूछा था, लेकिन उन्होंने बताया नहीं, कहा मैं उसी दिन बताऊंगा, लास्ट दिन। वह मिस्टर क्रॉकर हैरिस, ये जो है ये मिस्टर क्रॉकर हैरिस की आवाज़ की मिमिक्री करता है, नकल उतारता है और उसके बातों को दोहराता है। जो यानी कि फ्रैंक महोदय पूछते हैं कि क्या कहा था जब तूने पूछा कि सर मुझे बताइए कि मैं पास हुआ कि नहीं, तो क्या कहा था उन्होंने? तो जॉन टैपलो जो है वो हूबहू मिमिक्री करता है क्रॉकर हैरिस की और हंटर से बताता है कि क्रॉकर हैरिस ने क्या कहा था। सेम मिमिक्री करते हुए कहता है मैंने तुम्हें वही ग्रेड दिया है जिसके तुम लायक हो। ये कहते हैं इससे, मैंने तुम्हें वही ग्रेड दिया है जिसके तुम लायक हो, न तो ज़्यादा दिया है नंबर, ना ही कम दिया है, ना नीचे दिया है ना ऊपर दिया है। तो टैपलो जो है ये बात बताता है हंस करके फ्रैंक से। वो अपने मन का गुबार निकालना चाहता है। वो कहता है कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस जो है ना, वो उनमें मानवीय हृदयता बिल्कुल भी नहीं है, वो ह्यूमन नहीं लगते मुझे। सहसा अचानक से उसे अपनी धृष्टता का एहसास होता है कि उसने टीचर को अमानवीय कह दिया है। तो कहता है नहीं नहीं, मैं बस आवेग में बह गया था, क्योंकि ये भी टीचर हैं, कहीं ये जाके कह दिए उनसे तो मेरी तो बैंड बजने वाले, इसलिए ये कहता है कि मैंने शायद गलत बोल दिया, मैं आवेग में आ गया था। पर फ्रैंक को तो मज़ा आ रहा था, इसलिए वो उसकी मिमिक्री बार बार सुनने के लिए कहता है।
जब ये दोबारा रिपीट करता है उस लाइन को, नंबर पाने वाली लाइन को, ना ज़्यादा दिया है ना कम दिया है, तो फ्रैंक महोदय थोड़े गंभीर होकर के कहते हैं ठीक है ठीक है, अब तुम ना तुम तुम अपने इस अच्छे स्कलस को ही पढ़ो। ये आपको पता है स्कलस क्या है ये, क्योंकि वो लड़का जो है स्कलस की बुक लेकर के आया हुआ है उस समय। तो कहते हैं ठीक है ठीक है, तुम अपना स्कलस बुक पढ़ो। तो वो नफरत से दोहराता है स्कलस, ये बंदा कहता है स्कलस मैं नहीं पढ़ना चाहता इसको, मुझे ये पसंद नहीं है। वो कहता है कि मेरी पसंद अलग है, अपनी पसंद और नापसंद के बारे में बताता है। ये कहता है मुझे सर साइंस पढ़ना है, देखिए आप साइंस के टीचर हैं, मुझे साइंस पढ़ना है सिक्स में, मैं एकलस ये लिटरेचर नहीं पढ़ने वाला, आप मुझे अच्छे लगते हैं। यानी इनकी भी, ये बंदा जो है इनकी भी जो है वो आ, करने लगता है, आप कह सकते हो बटरिंग, ताकि किसी तरीके से मैं आ, पास होऊं, प्रमोट होऊं और मैं फिर साइंस लूँ इनकी क्लास में। वह ये अगामेमनन को पढ़ना बिल्कुल नहीं चाहता, उसे ग्रीक नाटक अगामेमनन से अधिक रोचक जो है वो साइंस लगती है। वो इस ग्रीक नाटक को कूड़ा कहता है, कहता है ये जो अगामेमनन है ये कूड़ा है, क्योंकि उसमें यूनानी भाषा के शब्दों की भरमार है और चूंकि उसे पढ़ाया भी ठीक ढंग से नहीं जाता, तो वो स्पष्ट स्वीकार करता है कि आ, मुझे इसके प्रति जो है वो नफरत है, मैं ये नहीं पढ़ना चाहता। फ्रैंक जो विज्ञान शिक्षक हैं, फ्रैंक को यह शिकायत है कि मंदबुद्धि बालक विज्ञान पढ़ने का मन बना लेते हैं और मेरे क्लास में चले आते हैं। यानी कि इनडायरेक्टली कहते हैं कि तुम जैसे मंदबुद्धि बालक जिसको पता नहीं कि तुम पास हो या फेल हो, वो सिर्फ साइंस लेते हैं और आकर के कचरा कर देते हैं मेरे क्लास को, भीड़ लगा देते हैं क्लास को, बर्बाद कर देते हैं और मुझे पढ़ाना पड़ता है। ये टैपलो से पूछते हैं कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने कितने बजे कहा था कि वे स्कूल में आएंगे। टैकलो जवाब देता है, टैपलो जवाब देता है कि साढ़े छः बजे बोले थे आने के लिए, पर उन्हें आने में दस मिनट की देर हो चुकी है क्योंकि इस समय शाम के छः चालीस हो चुके हैं। फ्रैंक जो है टैपलो, क्योंकि आपको पता होगा इवनिंग क्लासेस भी चलते हैं, फ्रैंक जो है वो कहता है टैपलो से कि जब तुमको गोल्फ पसंद है, तुम कह रहे थे कि मौसम सुहावना है, तो जाकर के गोल्फ खेलो ना। टैपलो कहता नहीं सर, मेरा इतना साहस नहीं कि मैं उनकी बातों का उल्लंघन कर दूं। वो अपने शिक्षक को नाराज़ नहीं कर सकते, और वो भी क्रॉकर हैरिस को तो किसी भी हालात में। किसी की पिटाई तो नहीं करते, अब ये समझाता है किसी की पिटाई नहीं करते हैं वो, बस मुझे ऐसे ही उनसे डर लगता है। फ्रैंक को क्रॉकर हैरिस से नफरत होने लगती है, और नफरत है क्योंकि मैंने आपको शायद अभी पूरी तरह से नहीं समझाया, अगामेमनन की थीम को आपको भी बताऊंगा इसलिए क्यों नफरत है इनको क्रॉकर हैरिस से। तो ये नफरत से कहता है मुझे लगता है वो बहुत पीटता होगा, इसीलिए तुम लोग बच्चे जो है ना उससे बहुत डरते हो। ये कहता नहीं सर, वो नहीं डरते। अब ये जो है फेवर करता है अपने क्लास टीचर की, क्रॉकर हैरिस की, नहीं सर वो बिल्कुल नहीं मारते पीटते हम लोगों को, बस उनके रौब, उनके समझाने का तरीका, उनके बोलने का तरीका जो है ना वो हमें डरा देता है। अब ये कहता है ऐसे कैसे हो सकता है कि वो इतने बालकों को, इतने बच्चों को अपने काबू में कर लेते बिना मारे।
और वो भी भयभीत भी बच्चे होते हैं उनसे ज़्यादा। फिर भी टैपलो जो है, टैपलो के पास क्रॉकर हैरिस के बारे में कहने के लिए कुछ अच्छे शब्द भी हैं, कुछ प्रशंसात्मक बातें भी हैं। तो केवल वो मिमिक्री ही नहीं करता उनकी, उनकी अच्छाई भी बताता है। वो कहता है कि क्रॉकर हैरिस ऐसे व्यक्ति नहीं है जो दूसरों को कष्ट दे करके अपना मजा लें। तो वो दूसरों को कष्ट दे करके क्रॉकर हैरिस मजा नहीं लेते। एक वर्ड इसमें लिखा है सैडिस्टिक, आपको मिलेगा, आपको अभी मीनिंग भी मिलेगी उसकी। सैडिस्टिक मैं आपको बता दूं, अगर आपको ना पता हो, सैडिस्टिक का मतलब होता है पर पीड़क, यानी दूसरों को पीड़ा दे करके खुश होने वाला इंसान। इसको याद करने का मैंने बहुत सारे शब्दों का याद करने का एक वीडियो भी बनाया है, आप चाहो तो देख सकते हो कि कैसे शब्दों को आसानी से याद किया जा सकता है। सैडिस्टिक को याद करने का मैंने वीडियो ये बनाया है कि सैड, मान लीजिए आपके घर में कोई बच्चा है, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा रोकना चाहता हूँ, माफ़ करिएगा मीनिंग बताने के कारण, ताकि आप वो वीडियो जरूर देखें। सैडिस्टिक में सैड, मान लीजिए एक बच्चा आपके घर में सैड हो, उसको किसी ने, किसी भी व्यक्ति ने छू दिया हो और वो रोने लगा हो, आप उसको क्या करिए, एक स्टिक दे दीजिए। देखिए मैं आपको इमेज बना रहा हूँ, आप वो शब्द मत लीजिएगा, बस स्टिक, स्टिक मतलब छड़ी। आप बच्चे को छड़ी दे दीजिए और कहिए बेटा मारो इसको, जो तुम्हें मारा है ना, जो तुम्हें उदास किया है ना, जो तुम्हें रुलाया है ना, इसको मारो। अब आप बच्चे का एक्सप्रेशन देखिए, डंडा दीजिएगा और जिस बंदे ने उसको छुआ है, जिसके कारण वो बच्चा रो रहा है, जब वो डंडा लेकर के, स्टिक लेकर के मारने को जाता है और सामने वाला चूंकि वो बच्चे को खुश करना चाहता है तो इसलिए वो रोने की या ऐसा, अ, दिखाता है कि उसे चोट लग रही है, तो जैसे ही बंदा को फील करता है वो कि मुझे चोट लगी है, वो बच्चा बहुत खुश होता है कि चलो मैंने किसी को मारा, उसको दर्द हो रहा है। तो वो बच्चा उसमें पर पीड़क है, उसको पर पीड़ा, दूसरे की पीड़ा से खुशी मिल रही है, बच्चा उसमें खुश होता है जब किसी को मारता है। और आप भी ऐसे ही होते हो, आप भी लड़ाई झगड़ा करते हो, दूसरे, दूसरा जब रोता गाता है, दूसरा परेशान होता है, तो आपके दिल को बड़ी खुशी मिलती है। उस समय ये सैड स्टिक होता है, सैड स्टिक। आप उदास हो, स्टिक लेकर के सामने वाले को मार दो, दूसरा परेशान, आप खुश हो गए, आप पर पीड़क हो गए। तो इस तरीके से बंदा कहता है कि वो सैडिस्टिक नहीं है। इस दृष्टि से वे अन्य कई शिक्षकों से काफ़ी बेहतर है, काफ़ी भिन्न है। बहुत सारे टीचर ऐसे हैं जो सैडिस्टिक हैं। तो ये पूछते हैं कौन कौन सैडिस्टिक है, ये जा, जानना चाहते हैं कि किसको कह रहा है, ये नहीं बताता है। टैबलो कहता है सर नहीं, इसके बारे में क्या जानना, छोड़िए इसको। ये फ्रैंक को भी खुश करने की कोशिश करता है, पर फ्रैंक को उन पर पीड़कों में शामिल नहीं करता, क्योंकि फ्रैंक युवा है और विज्ञान के शिक्षक हैं और उनसे उसका काम है, इसलिए वो कहता है कि आप परपीड़क, आप सैडिस्टिक नहीं हो। पर मिस्टर क्रॉकर हैरिस कोई खुशी देने वाले व्यक्ति नहीं है। अंदर से वे किसी अखरोट की भांति सिकुड़े सूखे रहते हैं। ऐसा लगता है कि वे लोगों से नफरत करके उन्हें अपना प्रशंसक बनाना चाहते हैं। देखिएगा थीम मैं आपको बताऊंगा अभी क्यों ये अखरोट जैसे सूखे से हैं, अंदर से नफरत क्यों करते हैं ये। इन सभी त्रुटियों के बावजूद, इन सभी कमियों के बावजूद, मिस्टर क्रॉकर हैरिस की कमियों के बावजूद जो टैपलो है ये क्रॉकर हैरिस को पसंद करता है। ये एक उदाहरण देता है फ्रैंक को क्रॉकर हैरिस का। वो कहता है कि एक दिन क्रॉकर हैरिस ने कक्षा में अपना एक पुराना घटिया सा चुटकुला सुनाया।
और वो चुटकुला था लैटिन भाषा में, क्योंकि क्रॉकर हैरिस लैटिन टीचर थे, वो लैटिन पढ़ाते थे, ग्रीक पढ़ाते थे, इसलिए तो वो अगामेमनन लिया था। तो जब वो एक चुटकुला सुनाए, वो भी लैटिन भाषा में, तो कोई बच्चा नहीं हंसा क्लास में। टैपलो कहता है फ्रैंक से कि कोई बच्चा जब वो चुटकुला सुनाए तो कोई बच्चा हंसा नहीं। अब कोई नहीं हंसा, चूंकि मैं टीचर को पसंद करता हूं और मैं विनम्रतावश खड़ा हो गया और मैं हंसने लगा। मतलब खड़ा नहीं हुआ, ऐसे ही हंसने लगा, हंस हंस के खड़ा हुआ, खड़ा होके हंसा। यद्यपि इसे समझ में नहीं आई थी कि उन्होंने क्या बोला, लेकिन फिर भी वो हंसा। अब क्रॉकर हैरिस जो हैं वो खुश होकर के मुझसे बोले, ये कहता है इनसे कि क्रॉकर हैरिस मुझसे खुश होकर के बोले, बहुत बढ़िया बेटा टैपलो, तुमने शायद लैटिन भाषा में इतनी प्रवीणता, इतनी स्किल, इतनी दक्षता हासिल कर ली है कि तुमने चुटकुला समझ लिया। और अगर आप समझ ही लिया है, बाकी तो समझ नहीं पाए बच्चे, तुम समझ गए हो तो तुम इसकी व्याख्या करके और भी बच्चों को अपनी खुशी में शामिल कर लो। अब सोचो उसमें क्या कंडीशन होती, बेचारा टैपलो को तो पता ही नहीं था लैटिन, वो तो सिर्फ टीचर को खुश करने के लिए हंसने लगा। ऐसे हमारे भी क्लास में होते हैं, आपने देखा होगा। टैपलो संकट में पड़ गया कि अब करे तो करे क्या, पर इस बीच जो थी वो क्रॉकर की पत्नी आ गई थी, जिससे उसकी जान बच गई थी। तो ये तो टैपलो महोदय ने समझाया फ्रैंक हंटर को क्रॉक हैरिस के बारे में। और तभी सच में मिली आ गई महोदया, मिली, यही है मिस्टर क्रॉकर हैरिस की वाइफ। और आपको मैं बता दूं थीम थोड़ा सा अगामेमनन का। अगामेमनन जो राजा था जिसको उसकी पत्नी के पत्नी नहीं मरवाया था अपने लवर के द्वारा, यहां भी सेम हाल होने वाला है। मिली जो महोदया हैं ये मिली हैं फ्रैंक से, यानी कि अपने हस्बैंड से ज़्यादा ये इनसे प्रेम करती हैं दूसरे टीचर से, और इसलिए जो क्रॉकर हैरिस हैं वो परेशान रहते हैं, दुखी रहते हैं। उनको बस ये नहीं पता कि कौन है मिली का लवर, बट उन्हें पता है कि ये किसी न किसी और के साथ रहती है। और फ्रैंक महोदय इसलिए नफरत करते हैं क्रॉकर हैरिस से। आपको शायद कुछ समझ में आ रहा हो, अभी आपको और भी समझ में आ जाएगा जो मैं बता रहा हूं आपको। मिली जो 40 वर्ष की लगभग आयु की छरहरी महिला हैं, अपने हाथ में एक टोकरी लिए प्रवेश करती हैं। वह इसे साइड बोर्ड पर रख देती हैं। टैपलो की जान सूख रही है कि कहीं मिली ने उनकी क्रॉकर हैरिस के बारे में जो मैंने बोला, अभी मिमिक्री किया, जो और कुछ बोला, अगर सुन ली होंगी तो जाकर के ये शिकायत कर देंगी अपने हस्बैंड से और मिस्टर क्रॉकर हैरिस उसे फेल कर देंगे। पर फ्रैंक ऐसा नहीं सोचता, क्योंकि वो दिखाता है कि ये नहीं देखी है, नहीं सुनी है, लेकिन ये जानता है कि अगर देखी भी होंगी, सुनी भी होंगी तो क्या कर लेंगे, मेरा तो कुछ नहीं कर सकती, जाहिर सी बात है इनका कुछ नहीं कर सकती।
अब मिली जो है आती है और मिली जो है अब बताने लगती है दोनों लोगों को। मिली कहती है कि शायद तुम मेरे हस्बैंड का वेट कर रहे हो, क्योंकि हस्बैंड ने बताया बताया होगा। जॉन टैपलो कहता है हाँ मैम, मैं आपके हस्बैंड का यानी मिस्टर क्रॉकर हैरिस का वेट कर रहा हूँ। तो मिली बताती है कि जो हस्बैंड है मेरे वो बर्सर के पास, B U R S A R, आपके बुक में लिखा होगा B U R S A R, bursar के पास। बर्सर एक खजांची है, बर्सर एक ट्रेजरर है, यानी कि वो खजांची को क्या कह सकते हो आप, जो भी कह सकते हो आप जान जाना, वो खजांची के पास गए हैं और शायद उनको आने में टाइम लग जाए, तो तुम एक काम करो, तुम घूम कर आओ, कहीं मौज मस्ती करके आओ, कम से कम पंद्रह मिनट के लिए तो तुम जा ही सकते हो। टैपलो कहता है नहीं मैम, मुझे भय है कि कहीं अगर बीच में आ गए तो क्या होगा, तब तो पिटाई कर देंगे, फेल भी कर देंगे। ये कहती कोई बात नहीं, कोई परेशानी, डॉक्टर की दवा की पर्ची ये थमाते हुए कहती हैं कि ये डॉक्टर की दवा की पर्ची प्रेस्क्रिप्शन लो और जाओ, तुम दवा मत लाना, सिर्फ जाकर के घूम घाम आओ। और जब वो आएंगे तो आश्वासन देती हैं कि जब वो आ गए कहीं बीच में पंद्रह मिनट के पहले ही आ गए अगर, तो मैं उनको बता दूंगी कि तुम दवा की पर्ची लिए हो मेरी और तुम दवा लेने जाओगे और आसा आराम से तुम आ जाओगे, तुम्हें परेशानी भी नहीं होगी, सारा दोष मैं अपने ऊपर ले लूंगी। टैपलो खुश हो जाता है और खुशी खुशी वहां से भाग जाता है। पर्दा गिर जाता है, स्टोरी खत्म हो जाती है, वन एक्ट खत्म हो जाती है। और आपको पता होगा कि पंद्रह मिनट इसको भेज करके वो क्या करने वाली है। ये रियल फैक्ट है, आपको बता रहा हूं मैं, इसमें मजाक नहीं है। स्टोरी खत्म होती है। ये है meaning from the text. Remove क्या है ये देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। कट क्या है, सैडिस्टिक क्या है, आपको यहाँ मिल जाएगा। ये सैडिस्ट लिखा है बट वो सैडिस्टिक फुल है। तो ये आपके करेक्टर्स हैं जो आ, बहुत इंपॉर्टेंट है। चारों कैरेक्टर्स का मैंने शॉर्ट रखा है मेजरमेंट, आप देख लीजिएगा जरूर स्क्रीनशॉट ले लेकर के, और ये थोड़ा टिल्ट करके अपना ये मोबाइल देख लीजिए। ये है पेज नंबर 56 का क्वेश्चन आंसर यानी सोल्यूशन आपके बुक का। स्क्रीनशॉट लीजिएगा, आपको आसानी होगी लिखने समझने में। टॉकिंग अबाउट द टेक्स्ट का third question, working with words का ये क्वेश्चन है और ये आंसर है इसके सिक्स के सिक्स का। यह है वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपके लिए रखा है मैंने। इसके क्वेश्चंस बड़े होते हैं और आपके बुक में जरूर आते हैं, क्वेश्चन बड़े जरूर होते हैं, बट क्वेश्चंस आधा समझ जाओगे तो आंसर आपको पूरा मिल जाएगा। आधा तो आपको समझना ही है और आधा समझाने के लिए मैंने यहाँ रखा है ताकि आप आधा का आधा पूरा कर लो, ये नहीं कि आप वन फोर्थ कर लो। यानी स्टोरी जो है आपको समझने के बाद भी वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस परेशान कर देते हैं, इसलिए मैंने इसमें दो क्वेश्चन रखा है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो इस तरीके से स्टोरी खत्म होती है। आशा आपको स्टोरी समझ में आएगी। आप लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा, कोई परेशानी होगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अलावा इसके शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ख्याल रखिए।